नॉमिनेट होने के बाद ही आईशा खान पहुंच गई मुनावर के पास हलाकि मेरा सवाल ये नहीं है और मेरा गॉसिप ये नहीं है कि भई वो पहुंच गई है मुनावर के पास ये है मेरा गॉसिप तो गैस जैसे कि हमेशा आप लोगों ने देखा कि जब भी आईशा खान जो है नॉमिनेट होती है तब वो अपने पिटारे से कुछ बाहर की चीज निकालती है जैसे कि पिछली हफते जब वो नॉमिनेट हुई तब उसने अपने पिटारे से जो है मुनावर फारुखी की ऐसी ऐसी चीजे निकाली जिससे तंग आके मुनावर को जो है वो ही बाते बोलनी पड़ी जो नाजिला से जुड़ी हुई थी क्योंकि वो connected है और नाजिला ने भी बाहर अपनी सब चीजे राम कहानी जो है सुनानी शुरू कर दी अब ये बात है कि जैसे ही ये लोग नॉमिनेट हुए वही मुनावर के पास आके बैठ गई मुनावर के साथ इसने क्या सब बाते की है ये तो भाई अंकिता से लेटिड बाते की है कि अंकिता से वो बात करना चाहता है ये वो ऐसा वैसा हो गया हर्ट क्यों है तो अब आईशा जो है नॉमिनेट होने के बाद भैन वहाँ पर क्यों चली गई है आखिर क्योंकि तो नॉ रिक्वेस्ट भी करने के बाद भी जो है आईशा ने मुनावर की रिक्वेस्ट नहीं माने और यही बात बोला कि जब बरतन धुलेंगे तब ही हम खाना बनाएंगे और बहुत सदा बुली कर रहे थी और तो यह भी बोल रहे थी कि अगर एक हवा मारे ना एक स्प्रेय मारे तो मुनावर उड़ जाएगा उसमें कोई दम नहीं है इतनी सारी चीजे जो है बोल रही थी आईशा और नॉमिनेट होती जो है मुनावर के साथ इतनी पॉलाइटली बात करने लग गई भाई क्या है दाल में काला क्या आप मुझे बता सकते हैं इसी के साथ मैं लेदियम साथ अलाग।